जय जगन्नाथ, उडिशा के राजपाल, श्री गनेश्रिलाल जी, मुख्यमंत्री, मेरे मेत्र स्रिमान नविन पत्नायक जी, केमिनेट में मेरे सहयोगी, अस्विनी वैष्णव जी, धर्मेंदर प्रदान जी, विश्वेस्वर टूडू जी, अन्य सभी महानुभाव, और पच्चिम मंगाल एवं ओडिशा के मेरे सभी भाईयों और बहनों, आज ओडिशा और पच्चिम मंगाल के लोगों को बन्दे भारत ट्रेन का उपहार मिल रहा है, बन्दे भारत ट्रेन, आधुनिक भारत और आकांक्षी भारतिया दोनों का प्रतीक बन रही है, आज जब बन्दे भारत एक स्थान से दुसरे स्थान पर यात्रा करती है, तो उसमें भारत की गती दिखाई देती है और भारत की प्रगती भी दिखाई देती है, अब बन्गार और ओडिसा में बन्दे भारत की गती और प्रगती दस्तक देने जा रही है, इस से रेल यात्रा की अनुभव भी बदलेंगे और विकास के माइने भी बदलेंगे, अब कोलकता से दर्शन के लिए पूरी जाना हो, या पूरी से किसी काम के लिए कोलकता जाना हो, ये आत्रा केवल साड़े छे गंटे की रह जाएगी, इस से समय भी बचेगा, व्यापार और कारोबार भी बढ़ेगा, और युवाओं के लिए नए आवसर भी तायार होंगे, मैं ओडिसा और पस्चिम मंगाल के लोगों को, इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, जब भी किसी को अपने परिवार के साथ, कहीं दूर यात्रा पर जाना होता है, तो रेल ही उसकी सबसे पहली पसंद होती है, उसकी प्रात्विक्ता होती है, आज ओडिसा के रेल डिवलप्मेंट के लिए, और भी कई बड़े कारिय हुए है, पूरी और कटक रेलवे स्टेशनों के आधुनी करण का सिलान्यात हो, रेल लाइनों के दौरी करण का काम हो, या ओडिसा में रेलवे लाइन के शत्त प्रतीशत विद्ध्यूती करण के लक्षि प्रात्ती हो, मैं इन सभी के लिए ओडिसा के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, ये समय आजहादी के अमरित काल का समय है, भारत की एक्ता को और मजबुत करने का समय है, जितनी जादा एक्ता होगी, भारत का सामुहिक सामर्थ उतना ही जादा सिखर पर पहुँचेगा, ये बंदे भारत ट्रेने इस भावना का भी प्रतिविम्ब है, इस अमरित काल में बंदे भारत ट्रेडर, विकास का इंजीन भी बन रही है, और एक भारत, स्वेश्ट भारत की भावना को भी आगे बढ़ा रही है, भारत ये रेलवे सब को जोड़ती है, एक सुत्र में पिरोती है, बंदे भारत ट्रेन भी अपनी इसी परिपाटी पर चलते हुए आगे बढ़ेगी, ये बंदे भारत, बंगाल और ओडिसा के बीच, हावडा और पुरी के बीच, जो आध्यात्मिक और सांस्कृतिक संबंध है, उन्हें और मजबुत करेगी, आज देश के अलग अलग राज्यों में एज़ी ही करीब पंदरा बंदे भारत ट्रेने चल रही हैं, ये आधुनिक ट्रेने देश की अर्थववस्ता को भी रप्तार दे रही हैं, साथियों, बीते वर्षों में भारत ने कठीन से कठीन वैश्विक हालातों में भी अपने विकास की गत्य को बनाए रखा है, इसके पीछे एक बड़ा कारण है कि इस विकास में हर राज की भागिदारी है, देश हर राज को संध लेकर आगे बढ़ रहा है, एक समय था, जब कोई नई टेकनलोजी आती थी, या नई सुविदा बनती थी, तो वो दिल्ली या कुछ बड़े शहरों तक ही सिमित रह जाती थी, लेकिन आज का भारत इस पुरानी सोच को पीछे छोड़ कर आगे बढ़ रहा है, आज का नई भारत टेकनलोजी भी खुद बना रहा है, और नई सुविदाओं को तेजी से देश के कोने कोने में पहुँचा रहा है, ये बंदे भारत ट्रेन भारत ने अपने बल्बुते ही बनाई है, आज भारत अपने बल्बुते ही 5G टेकनलोजी डेवलप करके उसे देश के दूर सुदूर खेतरों में ले जा रहा है, भारत ने कोरोना जैस्टी महमारी की स्वदेशी वेक्षिन तयार करके भी दुनिया को चोंका दिया था, और इन सब प्रयासों में समान बात ये हैं कि सारी सुमिधाएं किसी एक शहर या एक राज्य तक सिमित ही नहीं रही, बल्कि सब के पांस पहुँची, तेजी से पहुँची, हमारी ये वंद्य भारत टेने भी अबुत्तर से लेकर दक्षिन तक, उरब से लेकर पस्चिम तक, देश के हर किनारे को स्पर्श करती हैं, भाई और भेनों, सबका साथ, सबका विकास की इस नीती का सबसे बड़ा लाब, अध देश के उन राज्यों को हो रहा है, जो विकास की दोड में पीछे छुट गए थे, पिछले आठ नव वर्षों में, ओडिसा में, रेल परियोजनाओं के बजेट में काफी बुर्द्धी की गई है, 2014 के पहले, दस वर्षों में, यहां हर वर्ष आउसतन, 20 किलोमेटर के आसपास ही, रेल लाइने बिछाई जाती थी, जबकि साल 2022 में, यानि सिर्फ एक साल में ही, यहां, 120 किलोमेटर के आसपास, नई रेल लाइने बिछाई गई हैं, 2014 के पहले दस वर्षों में, यहां ओडिसा में, 20 किलोमेटर से भी कम लाइनों का दोरी करण होता था, पिछले साल यह आकड़ा भी बढ़कर, 300 किलोमेटर के आसपास पहुँच गया है, ओडिसा के लोग जानते हैं कि करिब 300 किलोमेटर लंबी खोरदा बोलांगीर परियोजना कितने वर्षों से लटकी हुई थी, आज इस परियोजना पर भी बहुत तेजी से काम चल रहा है, हरिदासपूर पारादिप नई रेलबाल नाइन हो, टीटलागड राइपूर लाइन का दहरी करण और विद्ध्यूति करण हो, जिन कामों का इंतजार ओडिसा के लोगों को वर्षों से था, वो अब पूरे हो रहे हैं, आज ओडिसा देश के उन राज्यों में हैं, जहां सत्व प्रतिशत हंड्रेट परसंट रेल नेटवर्क का इलेक्टिफिकेशन हो चुका है, पस्चिम बंगाल में भी हंड्रेट परसंट सत्व प्रतिशत इलेक्टिफिकेशन के लिए तेजी से काम चल भी रहा है, इससे ट्रेनों की रफ्तार बड़ी हैं, और मालगाडियों की समय की भी बच्चत हुई हैं, ओडिशा जैसा राज्य जो खनीच संपदा का इतना बड़ा बंडार है, केंद्र है, उसे रेल्वे के इलेक्टिफिकेशन से और ज्यादा फाइदा मिलेगा, इससे अउद्योगी की विकास को गति के साथ ही डिजल में होने वाले प्रदुशन से भी मुक्ति मिलेगी, इन्फरास्ट्रक्टर के निर्मा का एक और पक्ष है, जिसकी उतनी जादा चर्चा नहीं होती है, इन्फरास्ट्रक्टर से लोगों का सिर्फ जीवनी असान नहीं होता, बल्कि समाज को भी ससक्त करता है, जहां इंफ्रास्ट्रक्टर का अभाव होता है वहां लोगों का विकास भी पीशड़ जाता है जहां इंफ्रास्ट्रक्टर का विकास होता है वहां लोगों का विकास भी तेजी से होता है आप भी जानते हैं कि PM सवभाग्य उजना के तहट भारत सरकार ने धाई करोड से जादा घरों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिया है इसमें उडिशा के गरीब 25 लाख और बंगाल के सवा साथ लाख घर भी शामिल है अब आप सोचिए अगर यही एक योजना नहीं शुरू हुई होती तो क्या होता 21 सदी में आज भी धाई करोड घरों के बच्चे अंदेरे में पढ़ने के लिए अंदेरे में जीने के लिए मजबूर रहते वो परिवार, modern connectivity और उन सभी सुविदाओं से कटे रहते जो बिजली आने पर मिलती है साथियों आज हम एरपोर्ट के संख्या 75 से बढ़कर करीब 150 हो जाने की बात करते हैं यह भारत की एक बड़ी उपलब्दी है लेकिन इसके पीछे जो सोच है वो इसे और बड़ा बना देती है आज वो व्यक्ति भी हवाई जहाज में यात्रा कर सकता है जिसके लिए यह कभी जीवन का सबसे बड़ा सपना था आपने सोशल मीडिया पर ऐसी कितनी ही तस्वेरे देखी होगी जिसमें देश के साधारन नागरिक एरपोर्ड के अपने अनुभव साजा कर रहे हैं जब उनके बेटे या बेटी उन्हें पहली बार हवाई जहाज की यात्रा कराते हैं उस खुशी की कोई तुलना नहीं हो सकती साथियों इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी भारत की अपलब्धियां भी आज अध्ययन का विशय है जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर निर्बान के लिए दस लाख करोड रुप्य ताय करते हैं इससे लाखों रोजगार भी बनते हैं जब हम किसी खेत्र को रेल और हाइवे जैसी कनेक्टिविटी से जोड़ते हैं तो इसका असर सिर्फ यात्रा की सुवीदा तक सिमित नहीं रहता ये किसानों और उद्यम्यों को नए बाजार से जोड़ता है ये परियाटकों को टूरिस प्लेस से जोड़ता है ये छात्रों को उनकी पसंद के कॉलेज से जोड़ता है इसी सोच के साथ आज भारत आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर रिकॉर्ड निवेश कर रहा है साथियों आज देश जन सेवा ही प्रभू सेवा की सांस्कृतिक सोच से आगे बढ़ रहा है हमारी आध्यात्मिक ववस्ताने सद्यों से इस विचार को पोशित किया है पूरी जैसे तिर्थ जगरनाथ मंदीर जैसे पवित्र स्थाम इसके केंद्र रहे हैं भगवान जगरनाथ के महात्रसाथ से सद्यों से कितने ही गरीबों को भोजन मिलता रहा है इसी भावना के साथ आज देश प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना चला रहा है असी करोड लोगों को मुप्त राशन दे रहा है आज किसी गरीब को इलाज की जरुद होती है तो आईश्मान काड के जरिये पांच लाग तक मुप्त इलाज उसे मिलता है करोडों गरीबों को प्रधान मंत्री आवाश जोजना के तहर पक्के मकान मिले है घर में उज्वला का गैस सिलिंडर हो या जल जीवन मिशन के हैथ पानी की सप्लाई हो आज गरीब को भी वो सब मौलिक सुविधाय मिल रही हैं जीन के लिए उसे पहले बरसों इंतजार करना पड़ता था साथियों भारत के तेज विकास के लिए भारत के राज्यों का संतुलित विकास भी उतना ही आवशक है आज देश का प्रयास है कि कोई भी राज्य संसा धनों के अभाव के कारण विकास की दोड़ में पिछड़ना नहीं चाहिए इसलिए पंदर्वे वित्त आयोग में ओडिसा और बंगाल जैसे राज्यों के लिए पहले के मुकाबले जादा बजेट की सिफारस की गई ओडिसा जैसे राज्यों को तो इतनी विशाल प्राकोतिक संपदा का भी असिरवाद मेरा हुआ है लेकिन पहले गलत नित्यों के खारण राज्यों को अपने ही संसाधनों से बंचित रहना पड़ता था हमने खनीच संपदा को ध्यान में रखता भिये खनन नित्य में सुधार किया इससे आज खनीच संपदा वाले सभी राज्यों के राज्यस्वब में काफी वृद्धी हुई है जी एश्टी आने के बाद टैक्से होने वाली आमदनी भी काफी बढ़ गई है ये संउसाधन आज राज्य के विकास के लिए काम आ रहे हैं गाउं गरीब की सेवा में काम आ रहे हैं ओडिशा प्राकृतिक आपदाओं का सफलता से मुकाबला कर सके इस पर भी केंदर सरकार का पूरा ध्यान है हमारी सरकार ने ओडिशा को आपदा प्रबंदन और NDRF के लिए आठ हजार करोड रुपे से ज़्यादा की राश्य दी है इससे साइकलोन के दोरा जन और धन दोनों की सुरक्षा में मदद मिली है साथियों मुझे विश्वास हैं आने वाले समय में ओडिशा बंगाल और पूरे देश के विकास की ये गती और बड़ेगी भगवान जगनात मा काली उनी की कृपां से हम नए और विक्सित भारत के लक्ष तक अवश्य पहुचेंगे इसी कामरा के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद फिर एक बार सब्सक्राइब